नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study wire में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पर्यावरण एवं शिक्षा शास्त्र का प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच। चार प्रैक्टिस सेट हमने अपलोड किए हुए हैं चैनल पर और हमारे मैथ्स की प्रैक्टिस सेट भी आ रहे हैं और चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी के भी प्रैक्टिस सेट आ रहे हैं मित्रों। तो आपके पास बहुत कम समय बचा हुआ है और ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों पर कमांड बनाइए, किस तरीके से प्रश्नों को सॉल्व करना है और कैसे प्रश्न आते हैं। तो ये इतने समय में आप इतनी प्रैक्टिस कर लीजिए कि जैसे ही आप एग्जाम में जाते हो तो आप लोग बहुत अच्छे से प्रश्नों को सॉल्व कर पाएँ। ठीक है मित्रों, तो हम बात करते हैं हमारे प्रैक्टिस सेट के पहले क्वेश्चन की। यहाँ पर दिया हुआ है प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन, प्रश्न नंबर एक, परिवार एक इकाई होता है जिसमें माँ पिता और उनके दो बच्चे होते हैं, यह कथन। ठीक है, परिवार एक इकाई होता है जिसमें माँ पिता और उनके दो बच्चे होते हैं, क्या यह कथन सही है या नहीं है, ये हमें ऑप्शन से पता चलेगा। ठीक है, सत्य है क्योंकि सभी भारतीय परिवार इसी प्रकार के होते हैं। सत्य नहीं है क्योंकि इस कथन में यह स्पष्ट करना चाहिए कि बच्चे जैविक होते हैं। सही नहीं है क्योंकि परिवार कई प्रकार के होते हैं तथा परिवार का केवल एक ही प्रकार, एक ही प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता है। सत्य है क्योंकि यह किसी आदत से परिवार का आकार है। ठीक है मित्रों, तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा कि सत्य नहीं है क्योंकि परिवार, यहाँ पर देखिए जरूरी नहीं है कि परिवार में केवल और केवल माता पिता और दो बच्चे ही शामिल हो। ठीक है, और ये परिवार का रूप हो सकता है लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, ऐसा सत्य नहीं है ये। ठीक है, क्योंकि परिवार के कई प्रकार होते हैं, एकल परिवार होता है, ठीक है, संयुक्त परिवार होता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि सत्य नहीं है क्योंकि परिवार के कई प्रकार होते हैं तथा परिवार का केवल एक ही प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता। ठीक है मित्रों, तो आगे बढ़ते हैं अब हमारे अगले प्रश्न की तरफ। <clears throat> तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दो, प्राकृतिक संसाधन होते हैं। ठीक है, प्राकृतिक संसाधन होते हैं तो वो हमें बताना है यहाँ पर। ऑप्शन नंबर ए जल, खनिज, लकड़ी, उपरोक्त सभी। तो मित्रों ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसके पहले भी हमने इसे सॉल्व किया था। तो उपरोक्त सभी ये क्या है, हमारे प्राकृतिक संसाधन है। ठीक है, क्योंकि जल भी हमें प्रकृति से मिलता है, खनिज भी हमें प्रकृति से मिलता है और लकड़ी भी हमें प्रकृति से ही मिलती है। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा मित्रों ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। बात करेंगे हम अगले प्रश्न की, तो ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, <coughs> निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी कैक्टस के पौधे कांटों के बीच अपना घोंसला बनाता है? तो मित्रों ये प्रश्न भी हमने जब आवास वाला जो चैप्टर में हमने प्रश्न डाले थे, मतलब 40 प्रश्न समथिंग हमने अपलोड किए हुए थे, दो से तीन वीडियो एक चैप्टर के हमने अपलोड किए हैं, तो उसमें हमने ये प्रश्न शामिल किया था। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी कैक्टस के पौधों के बीच में अपना घोंसला बनाता है? ऑप्शन नंबर एक फाख्ता, ऑप्शन नंबर बी शकरखोरा, ऑप्शन नंबर सी बया और ऑप्शन नंबर डी कलचिड़ी। तो मित्रों यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा फाख्ता, जिसे हम सामान्य भाषा में कबूतर भी कहते हैं। ठीक है, मतलब कबूतर की तरह वो रहता है, सामान्यतः हम इसे कबूतर भी कहते हैं। ओके, तो फाख्ता जो होता है वो केक्टस के पौधों के बीच में अपना घोंसला बनाता है। ठीक है मित्रों, तो आगे आगे बढ़ते हैं अब हम अगले प्रश्न की तरफ। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, नीचे दिए गए खाद्य पदार्थों के किस समुच्चय में लोह तत्व प्रचुर मात्रा में होता है? ऑप्शन नंबर ए बंद गोभी, भिंडी, गुड़, ऑप्शन नंबर बी आंवला पालक गुड़, ऑप्शन नंबर सी आंवला पालक आलू, ऑप्शन नंबर डी आंवला पालक टमाटर, आंवला आलू टमाटर। तो मित्रों यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा आंवला पालक और गुड़। ठीक है, आंवला पालक और गुड़, ऐसे तीन, ये मतलब ये तीन चीज़ें हैं, इनमें क्या पाया जाता है? उच्च मात्रा में लोह तत्व आयरन पाया जाता है। ठीक है मित्रों, बात करेंगे अब अगले प्रश्नों की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित समूह में उस समूह को चुनिए जिसमें खाना पकाने के तरीके दिए गए हो, मतलब सही तरीके दिए गए हो। ओके, यानी कि खाना हम कौन सी विधि से पका सकते हैं ये यहाँ पर हमें पूछा गया है। सेक कर, उबाल कर, बेल कर। ठीक है, तो बेल कर तो हम खाना नहीं बना सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी तलकर, भिगोकर, भुनकर। भिगोकर भी हम खाना नहीं बनाते हैं। सेक कर, तलकर और भुनकर, मतलब सेक कर बना सकते हैं, भुनकर बना सकते हैं और तलकर बना सकते हैं। ठीक है, उबाल कर, गूंथ कर, भुनकर। तो मित्रों यहाँ पर हमें खाना बनाने का पूछा गया है, खाना पकाने का पूछा गया है। ठीक है, मतलब पकाना है हमें, खाना को प्रिपेयर करना है, तो हम या तो उसे सेक कर कर सकते हैं, या तो हम तलकर कर सकते हैं, या तो भून कर कर सकते हैं। तो मित्रों यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा और ये प्रश्न भी हमने पहले चैप्टर में सॉल्व किया हुआ है। ठीक है, बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो यहाँ पर ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर छः, कचरा प्रबंधन के इस प्रणाली को क्या कहते हैं जिसमें सांद्रित समुच्चय से प्रदूषकों को हटाने या निष्प्रभावी करने के लिए सूक्ष्म जीवों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है मित्रों, ये बहुत ही मतलब कहना चाहिए थोड़ा ऐसा प्रश्न दिया हुआ है जो एकदम से समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, तो हमें इसे एक बार और पढ़ना चाहिए। कचरा प्रबंधन के इस प्रणाली को क्या कहेंगे जिसमें सांद्रित समुच्चय से प्रदूषकों को हटाने या निष्प्रभावी करने के लिए सूक्ष्म जीवों का प्रयोग किया जाता है। मतलब जो अपशिष्ट प्रबंधन की एक मेथड होती है जिसमें सूक्ष्म जीवों का प्रयोग करके अपशिष्ट को निष्प्रभावित किया जाता है। ठीक है, निष्प्रभाव उसका मिटाया जाता है। तो यहाँ पर हमारा आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए जैव संवेदी, ऑप्शन नंबर बी जैव आवर्धक, ऑप्शन नंबर सी जैव उपचारीकरण, ऑप्शन नंबर डी जैव सांद्रता। तो मित्रों यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा जैव उपचारीकरण, क्योंकि हम जीव यानी कि <clears throat> जो बैक्टीरिया होते हैं, जो सूक्ष्म जीव होते हैं, उनका प्रयोग हम यहाँ पर अपशिष्ट के प्रबंधन के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा जैव उपचारितता। ओके, बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सात, निम्नलिखित में से कौन सबसे ज्यादा ठोस अपशिष्ट उत्पन्न करता है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सबसे ज्यादा ठोस अपशिष्ट उत्पन्न करता है? ऑप्शन नंबर ए कृषि, ऑप्शन नंबर बी न्यूक्लियर पावर संयंत्र, ऑप्शन नंबर सी उत्पादन उद्योग, ऑप्शन नंबर डी पैकिंग उद्योग। तो यहाँ पर हमें बताना है कि सबसे ज्यादा अपशिष्ट उत्पन्न कौन करता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर उत्पादन उद्योग। जो प्रोडक्शन फैक्ट्रीज होती है, ठीक है, इंडस्ट्रीज होती है, तो ये जो उद्योग होते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्या होता है, ठोस अपशिष्ट उत्पन्न होते हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए कृषि में भी उतने ज़्यादा इफेक्टिव इफेक्टिव अपशिष्ट उत्पन्न नहीं होते हैं, यानी कि थोड़ा कूड़ा कचरा होता है तो वो आसानी से अपघटित हो जाता है, ठीक है। न्यूक्लियर पावर संयंत्र जो होता है इसमें ठोस अपशिष्ट नहीं होते, यानी कि यहाँ पर केमिकल वगैरह या ऐसे जो आ, कहना चाहिए केमिकल्स टाइप के यहाँ पर अपशिष्ट उत्पन्न होते। पैकिंग उद्योग में भी ठोस अपशिष्ट नहीं होते, तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा उत्पादन उद्योग, ठीक है मित्रों। तो ये ऑप्शन नंबर सी हमारा होगा आंसर। बात करेंगे अगले प्रश्न की, तो ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आठ, वायु प्रदूषक सूचक के रूप में निम्नलिखित में से कौन काम आता है? वायु प्रदूषण सूचक के रूप में से रूप में निम्नलिखित में से कौन काम आता है? ठीक है, यानी कि वायु प्रदूषक की सूचना देने के रूप में कौन सा यहाँ पर काम आएगा? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए शैवाल, ऑप्शन नंबर बी फफूंद, ऑप्शन नंबर सी विषाणु, ऑप्शन नंबर डी लाइकेन। तो मित्रों यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लाइकेन, ठीक है। लाइकेन <clears throat> जो है वो वायु प्रदूषक के रूप में, यानी प्रदूषक के सूचक के रूप में, यानी कि इंडिकेटर के रूप में ये हमारा मतलब इंडिकेटर के रूप में काम करता है, वायु प्रदूषण के इंडिकेटर के रूप में काम करता है लाइकेन, ठीक है। अब बात करेंगे हम अगले प्रश्न की। ये दिया हुआ है मित्रों हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन बीज नहीं है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन बीज नहीं है? ठीक है, यानी कि देखिए यहाँ पर कि कौन सा बीज नहीं है। ऑप्शन नंबर ए गेहूं, ऑप्शन नंबर बी काली मिर्च, ऑप्शन नंबर सी साबूदाना, ऑप्शन नंबर डी सौंफ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें हमारे आंसर की, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर साबूदाना, ठीक है। क्योंकि देखिए काली गेहूं भी एक प्रकार का बीज है, और अगर काली मिर्च की बात करें तो वो भी एक प्रकार का बीज है, और सौंफ भी एक प्रकार का बीज है, लेकिन साबूदाना एक प्रकार का बीज नहीं है, <coughs> ठीक है। अब बात करेंगे हम प्रश्न नंबर दस की। तो ये दिया हुआ हमारा प्रश्न नंबर दस, प्याज, आलू, अदरक है, ठीक है, क्या जड़ है, तना है, अपस्थानिक जड़ है या शल्कपत्र है, ठीक है मित्रों। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तना, ठीक है, क्योंकि प्याज, आलू और अदरक क्या है, तना है, ठीक है। आलू एक प्रकार का क्या है, तना है, अदरक भी एक प्रकार का क्या है, तना है, और प्याज भी एक प्रकार का तना है, ठीक है। सामान्य तौर पर अगर हम ऐसे ही सोचते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि अदरक एक प्रकार की जड़ है, परंतु ऐसा नहीं है, वो क्या है, एक प्रकार का तना है, ठीक है। आप लोगों ने इलेवन ट्वेल्थ में बायोलॉजी में पढ़ा होगा कि आलू एक प्रकार का तना है, प्याज भी एक प्रकार का तना है, ठीक है। और अगर हम बात करें हल्दी, हल्दी जो है वो क्या है, प्रकंद है, ठीक है। आप थोड़ा सा यहाँ पर याद रखिएगा, हल्दी क्या है, प्रकंद है, है ना। और कंद यानी कि कंद है हमारा आलू, ओके, ठीक है। और शल्क कंद, शल्क कंद जो है वो प्याज और लहसुन है, ठीक है। और हम इसे तने के रूप में भी मानते हैं, ठीक है। तो आप थोड़ा सा यहाँ पर याद रखिएगा कि आलू एक प्रकार का तना है, प्याज और आलू अदरक, ठीक है। तो अगला प्रश्न देखते हैं हम, ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इलेवन, इनमें से कौन द्विबीजपत्री पौधा है, ठीक है। द्विबीजपत्री पौधा मतलब कि ऐसा पौधा जिसका जो बीज होता है वो दो बीज पत्रों में टूट जाता है। जैसे कि अगर हम बात करें सोयाबीन, आप लोगों ने सामान्य तौर पर सोयाबीन देखी होगी, तो जब हम सोयाबीन को तोड़ते हैं तो वो दो भागों में इस तरीके से वो टूट जाती है, मतलब दो उसके बीज अलग-अलग हो जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गए हैं हमारे द्विबीजपत्री पौधा, ठीक है, मतलब द्विबीजपत्र। अब हम देखते हैं क्या बांस द्विबीजपत्री पौधा है, क्या केला है, या गन्ना है, या सरसों है, ठीक है मित्रों। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, सरसों। देखिए अचंभे वाली बात है कि जो सरसों जो होती है वो बहुत छोटी सी होती है, ठीक है, बहुत छोटी सी होती है, लेकिन जब हम उसे दो भागों में बांटते हैं तो वो हमें दो भागों में अलग-अलग टूटी हुई मिल जाती है, ठीक है। तो सरसों जो है यहाँ पर द्विबीजपत्री पौधा है, ठीक है, क्योंकि गन्ना, केला और बांस इनके बीजपत्र मतलब द्विबीजपत्री पौधा ये नहीं है, ठीक है। ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बारहवां, पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है, ठीक है। पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है वो हमें बताना है। Option number A xylem, option number B phloem, option number C cambium, option number D palisade. तो मित्रों जल का अधिग्रहण मतलब जल का स्थानांतरण, यानी कि जल जड़ से तनों तक के कैसे पहुंचता है, तने से शाखाओं तक के पत्तियों तक किस प्रकार से पहुंचता है, किसके द्वारा पहुंचता है। तो मित्रों यहाँ पर अगर हम बात करें तो <clears throat> पौधों में दो प्रकार के उत्तक होते हैं, ठीक है, दो प्रकार के उत्तक होते हैं जिसे जाइलम और फ्लोएम कहते कहते हैं, ठीक है। तो फ्लोएम जो होता है वो फूड का ट्रांसप्लांट करता है, यानी कि फूड को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्टेशन फूड का करता है कौन, फ्लोएम। लेकिन जो जाइलम होता है वो जल या जो भी लिक्विड पदार्थ होते हैं उनका ट्रांसपोर्टेशन कौन करता है, उनका ट्रांसपोर्टेशन करता है जाइलम। ठीक है मित्रों, तो ये हो गया हमारा answer option number A xylem. ठीक है, जाइलम जो होता है वो जल का अधिग्रहण करता है। ओके, बात करेंगे हम अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर थर्टीन, सी एन जी संक्षिप्त रूप है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, हमने तीन से चार बार इसे सॉल्व किया है। C N G clean natural gas का, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस का, कार्बोनाइट नेचुरल गैस का और कार्बोरेटेड नेचुरल गैस का। तो मित्रों यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। ठीक है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस का संक्षिप्त रूप क्या है? सी एन जी। ठीक है, हमने सामान्य तौर पर इसे बहुत बार पढ़ा हुआ है सी एन जी, तो ये है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस का संक्षिप्त रूप। और ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर फोर्टीन, अंतरिक्ष चंद्रमा पर पहुंचने वाले विश्व के प्रथम व्यक्ति कौन थे? ठीक है, अंतरिक्ष या चंद्रमा पर पहुंचने वाले विश्व के प्रथम व्यक्ति कौन थे? विश्व के पूछा गया है, ना कि भारत के, ना कि रूस के और ना ही कोई दूसरे देश के। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें option number A Robert A Goddard दिया हुआ है, Robert H Goddard, Michael Collins, option number C Neil Armstrong, option number D Buzz Aldrin. ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें मित्रों तो हमारा आंसर हो जाएगा नील आर्मस्ट्रांग। ठीक है, विश्व के प्रथम व्यक्ति थे नील आर्मस्ट्रांग। और ये हमारा पर्यावरण का जो हमारा अंतरिक्ष विज्ञान वाला जो चैप्टर दिया हुआ है उससे ये प्रश्न लिया गया है। तो नील आर्मस्ट्रांग एक ऐसे व्यक्ति थे जो विश्व के प्रथम व्यक्ति थे और ये चंद्रमा पर पहुंचे थे। ठीक है, बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो ये है आप लोगों के सामने हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पंद्रवा, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय व्यक्ति का नाम बताइए। ठीक है, अब भारतीय व्यक्ति पूछा है, ठीक है, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय व्यक्ति का नाम। Option number A Vidyut Mishra, option number B Kapilesh Tripathi, option number C Rakesh Sharma, option number D Ish Kumar Vaid. ठीक है मित्रों, तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा राकेश शर्मा। ठीक है, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय व्यक्ति का नाम है राकेश शर्मा। और विश्व में, विश्व में जो पहले व्यक्ति गए थे उनका नाम हमने अभी लास्ट वाले क्वेश्चन में पढ़ा, क्या था? नील आर्मस्ट्रांग। ठीक है, और अगर बात करें भारतीय, ठीक है, भारतीय व्यक्ति जो थे वो थे राकेश शर्मा। ठीक है, अब बात करेंगे हम अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सोलवा, किस देश में क्रिसमस त्योहार गर्मियों में मनाया जाता है? ठीक है, ये बहुत ही मतलब जीके का अच्छा खासा क्वेश्चन है ये कि किस देश में क्रिसमस का जो त्योहार होता है वो गर्मियों में मनाया जाता है, क्योंकि हमारे इंडिया में तो हम 25 दिसंबर यानी कि सर्दियों में मनाते हैं। ठीक है, सर्दियों में मनाते हैं क्रिसमस का जो त्योहार है वो तो, लेकिन कोई ऐसा देश है जो गर्मियों में उसे मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, तो option number A Bangladesh, option number B Australia, option number C New Zealand, option number D Sri Lanka. तो मित्रों यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में क्रिसमस के त्योहार को गर्मियों में मनाते हैं। ठीक है, बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। तो ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सत्रहवां, ठीक है, जीके का ही क्वेश्चन है और ये हमारे खेल वाले टॉपिक से लिया गया है। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? ठीक है, डूरंड कप जो है वो देखिए, जो कप होते हैं, जो ट्रॉफी होती है, वो पर्टिकुलर किसी गेम से रिलेटेड होती है, गेम से संबंधित होती है। ठीक है, तो वो हमें बताना है कि डूरंड कप जो है वो किस गेम से रिलेटेड है, क्या फुटबॉल से है, पोलो से, हॉकी से या बैडमिंटन से है। तो मित्रों यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा फुटबॉल। ठीक है, फुटबॉल जो है फुटबॉल गेम से संबंधित है डूरंड कप। ठीक है, डूरंड कप है फुटबॉल से संबंधित, तो आप याद रखिएगा। अब बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। तो ये दिया हुआ हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर अठारहवां, मध्य प्रदेश में सबसे ऊंचा स्थान कौन सा है? ठीक है, सबसे ऊंचा स्थान कौन सा है? एमपीजीके से लिया गया है ये हमारा प्रश्न, और पर्यावरण में एमपीजीके से एक या दो क्वेश्चन आते ही आते हैं मित्रों, तो आप थोड़ा सा इसे भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, और एक बार प्लीज़ आप मैप देख कर जाइएगा, ठीक है, क्योंकि मैप में बहुत सारी चीज़ें जो होती है, हमारे इंडिया का मैप देखिएगा, ठीक है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें जैसे कि ये भी पूछते हैं कि कौन सी आ, मतलब ऐसा भी प्रश्न आ सकता है कि कौन सी सीमा कौन से राज्य से टच होती है, मतलब सिंपल सिंपल से भी क्वेश्चन आ सकते हैं जीके के। ठीक है, तो यहाँ पर पूछा गया मध्य प्रदेश में सबसे ऊंचा स्थान कौन सा है? Bhedaghat, option number B Mandla, option number C Pachmarhi, option number D Omkareshwar. ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा मित्रों वो हो जाएगा पचमढ़ी। ठीक है, पचमढ़ी जो है वो मध्य प्रदेश में सबसे ऊंचा स्थान है। ठीक है, पचमढ़ी जो है वो मध्य प्रदेश में सबसे ऊंचा स्थान है। बात करेंगे हम अगले प्रश्न की। तो यहाँ पर दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर उन्नीस, कौन सी ग्रीन हाउस गैस वातावरण में सबसे अधिक अल्प अधिक मात्रा में रहती है? ठीक है, कौन सी ऐसी गैस है जो ग्रीन हाउस गैस है और वातावरण में सबसे अधिक मात्रा में होती है? Option option number A propane, option number B ethane, option number C carbon dioxide, option number D methane. ठीक है मित्रों, तो यहाँ पर जो होगा हमारा आंसर वो हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड CO2, एक ऐसी गैस है जो वातावरण में अधिक मात्रा में भी रहती है और एक ग्रीन हाउस गैस भी है। ठीक है, बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो ये दिया हुआ हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर ट्वेंटी, ओजोन परत का अधिकतम ह्रास निम्न में से किस पर हुआ है? ठीक है, मतलब कहाँ पर हुआ है वो हमें बताना है। ओजोन परत का अधिकतम ह्रास निम्न में से किस पर हुआ है? ऑप्शन नंबर ए उत्तरी ध्रुव पर, ऑप्शन नंबर बी दक्षिणी ध्रुव पर, ऑप्शन नंबर सी भूमध्य रेखा पर, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मित्रों यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा दक्षिणी ध्रुव पर ओजोन परत का अधिकतम क्या हुआ है? ह्रास हुआ है। ठीक है, दक्षिणी ध्रुव पर ओजोन परत का अधिकतम क्या हुआ है? ह्रास हुआ है। ठीक है, बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इक्कीस, प्राथमिक स्तर की ईवीएस पाठ्य पुस्तकों में कविताएँ और कहानियाँ सम्मिलित करने का क्या कारण है? यहाँ से हमारे पेडागॉजी के प्रश्न स्टार्ट हो गए मित्रों, ठीक है। तो थोड़ा सा समझते हुए पढ़िएगा। प्राथमिक स्तर पर ईवीएस पाठ्य पुस्तकों में कविताएँ और कहानियाँ सम्मिलित करने का क्या कारण है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए विद्यार्थियों में साहित्यिक रुचि विकसित करना, ऑप्शन नंबर बी विषय के अधिगम में आमोद प्रमोद प्रदान करना, ऑप्शन नंबर बी <clears throat> मूल संकल्पनाओं के अधिगम में वृद्धि करना और ऑप्शन नंबर डी विषय वस्तु को प्रस्तुत करने के लिए नित्यचर्या एवं एक रास्ता में परिवर्तन करना। ठीक है मित्रों, तो यहाँ पर जो होगा वो हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, क्योंकि देखिए विषय वस्तु को प्रस्तुत करने की जो नित्य एक चर्या जो होती है, यानी कि एक रास्ता जो होती है, उसमें थोड़ा सा हम चेंजेस लाते हैं, मतलब कहानी, कविताएँ वगैरह थोड़ा सा सुनाकर बच्चों का इंटरेस्ट जो है, उनकी रुचि जो है वो बढ़ाते हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी। और ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बाईस, कौन सी प्रक्षेपित सामग्री है? ठीक है, कौन सी प्रक्षेपित सामग्री है? Option number A bulletin board, option number B O H P, option number C प्रतिमान, option number D flannel board. ठीक है मित्रों, तो यहाँ पर जो होगा हमारा आंसर हो जाएगा O H P overhead projector. ठीक है, ओ एच पी जो है वो ओवरहेड प्रोजेक्टर इसका फुल फॉर्म है और इसे ओ एच पी शॉर्ट में बोलते हैं। तो ये एक प्रकार की प्रक्षेपित सामग्री है। ठीक है, ओवरहेड प्रोजेक्टर, ओवरहेड प्रोजेक्टर, तो आप याद रखिएगा ओ एच पी एक प्रकार की प्रक्षेपित सामग्री है। बात करेंगे हम अगले प्रश्न की। तो ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तेईस, छात्रों के लिए सीखने के प्रमुख संसाधन है। छात्रों के लिए सीखने के प्रमुख संसाधन है। ऑप्शन नंबर ए विभिन्न क्रियाओं हेतु सामग्री का संकलन, ऑप्शन नंबर बी ग्रंथालय, ऑप्शन नंबर सी सर्वे एवं प्रोजेक्ट निर्माण, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। ठीक है मित्रों, अगर हमें छात्रों को कुछ सिखाना है तो उनके लिए क्या प्रमुख संसाधन होंगे, क्या विभिन्न क्रियाओं के थ्रू हम उन्हें समझा सकते हैं, ग्रंथालय के द्वारा समझा सकते हैं या सर्वे और प्रोजेक्ट निर्माण करके समझा सकते हैं। तो मित्रों यहाँ पर जो होगा हमारा आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, मतलब ये सभी ऐसे संसाधन हैं जिसके द्वारा हम छात्रों को सिखा सकते हैं कुछ। ठीक है, बात करेंगे अब अगले प्रश्नों की। <clears throat> तो ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौबीसवां, अपने पर्यावरण की स्वच्छता और शुद्धता का मूल्यांकन करना प्रमुख उद्देश्य है। ठीक है, अपने पर्यावरण की स्वच्छता और शुद्धता का मूल्यांकन करना प्रमुख उद्देश्य है। किस प्रकार का, कौन से क्षेत्र का, संज्ञानात्मक क्षेत्र का, भावनात्मक क्षेत्र का, मनोकार्यात्मक क्षेत्र का, उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें मित्र अपने पर्यावरण की अपने पर्यावरण की स्वच्छता और शुद्धता का मूल्यांकन जो है वो है एक प्रकार का भावनात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन करना। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर, भावनात्मक क्षेत्र का उद्देश्य है अपने पर्यावरण की स्वच्छता और शुद्धता का मूल्यांकन करना। ठीक है, बात करेंगे हम अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पाँच। ठीक है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की एक तकनीक है। ठीक है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की एक तकनीक है। ऑप्शन नंबर ए सत्र मूल्यांकन, ऑप्शन नंबर बी अर्धवार्षिक मूल्यांकन, ऑप्शन नंबर डी सी निदानात्मक मूल्यांकन और ऑप्शन नंबर डी इकाई मूल्यांकन। ठीक है, तो सतत और व्यापक मूल्यांकन कंटिन्यू एंड कॉम्प्रहेंसिव जो होता है इवैल्यूएशन, जिसे हम कहते हैं सी सी ई। ठीक है, कंटिन्यू कॉम्प्रहेंसिव इवैल्यूएशन जो है उसकी ए, मतलब वो एक तकनीक है, वो हमें बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है सत्र मूल्यांकन, अर्धवार्षिक मूल्यांकन, निदानात्मक मूल्यांकन और इकाई मूल्यांकन। तो मित्रों यहाँ पर जो होगा हमारा आंसर वो हो जाएगा, यानी कि सतत और व्यापक मूल्यांकन में पूरा सत्र का मूल्यांकन किया जाता है, है ना, सॉरी यहाँ पर हो जाएगा हमारा निदानात्मक मूल्यांकन। ठीक है, यानी कि यहाँ पर एक प्रकार का ऐसा किया जाता है कि कंटिन्यू उसे ऑब्जर्व किया जाता है और जो भी मिस्टेक होती है या जो भी सुधार बच्चों में लाना होता है तो उनका निदान हमें करना पड़ता है। तो ये हो जाएगा हमारा निदानात्मक मूल्यांकन। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा हमारा राइट आंसर। बात करेंगे अगले प्रश्न की, तो ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर ट्वेंटी सिक्स। पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को जोड़ने की सबसे प्रभावशाली युक्ति है। ठीक है, पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को जोड़ने की सबसे प्रभावशाली युक्ति क्या है वो हमें बताना है। ऑप्शन नंबर ए पाठ्यपुस्तक का पठन, ऑप्शन नंबर बी शिक्षक द्वारा व्याख्याएं, ऑप्शन नंबर सी कक्षा निदर्शन, ऑप्शन नंबर डी किस्से कहानियां। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें मित्रों तो यहाँ पर जो है पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को अगर हम जोड़ना चाह रहे हैं तो हम डायरेक्टली अगर पाठ्यपुस्तक पठन कराएंगे तो वो उतना नहीं जोड़ पाएंगे। ठीक है, और शिक्षक द्वारा व्याख्याएं देंगे, बहुत सारा लेक्चर देंगे, बहुत सारी बातें उन्हें ओरली बताएंगे तो भी वो उतना अच्छे से कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। कक्षा निर्देशन बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर हम उन्हें किस्से कहानियाँ सुनाएंगे, ठीक है, मतलब किस्से कहानियाँ स्टोरीज को सुनाएंगे तो बच्चे पर्यावरण अध्ययन में मतलब जुड़ेंगे। ठीक है, कनेक्ट अपने आप को वो कर पाएंगे। अब बात करेंगे हम अगले प्रश्न की, तो ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से किस विषय का संबंध पर्यावरण अध्ययन में सबसे अधिक है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा विषय है जिसमें पर्यावरण अध्ययन का सबसे अधिक संबंध है? ठीक है, तो क्या भौतिक विज्ञान, option number B physics sorry इतिहास, ऑप्शन नंबर सी भूगोल, ऑप्शन नंबर डी जीव विज्ञान। ठीक है मित्रों, तो यहाँ पर जो होगा वो हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी भूगोल। ठीक है, भूगोल में भी क्या होता है कि पर्यावरण से संबंधित ही बात की जाती है, यानी कि भूगोल में बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, जलवायु आ जाती है, पर्वत पठार मैदान, हमारे आसपास की चीज़ें आ जाती है, तो ये पर्यावरण से अधिक संबंधित है। ठीक है, बात करेंगे अगले प्रश्न की।
तो ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षण का वांछित उद्देश्य है? ठीक है, प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षण का क्या वांछित उद्देश्य है? ऑप्शन नंबर ए, विज्ञान के तथ्यों और सिद्धांतों एवं उनके अनुप्रयोगों को जाना। देखिए मित्रों, अगर कैसे भी मतलब जिस प्रकार से भी प्रश्न आता है, जिस भी प्रश्न में प्राथमिक स्तर, माध्यमिक स्तर, उच्च स्तर, इस प्रकार के अगर प्रश्न आ रहे हैं तो आप सबसे पहले जैसे ही प्रश्न में प्राथमिक स्तर आया तो सबसे पहले आपके दिमाग में प्राथमिक स्तर के बच्चे आ जाना चाहिए और उन बच्चों को ध्यान में रखते हुए आप ये सारे के सारे ऑप्शन सॉल्व करोगे। ठीक है मित्रों, तो हमें ये बताया है, यहाँ पूछा गया है कि कौन सा प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षण का वांछित उद्देश्य है। ऑप्शन नंबर ए, विज्ञान के तथ्यों और सिद्धांतों एवं उनके अनुप्रयोगों को जानना, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि प्राथमिक स्तर पर बच्चे सिद्धांत, नियम, परिभाषा इन सबसे तो बिल्कुल परिचित नहीं होते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, प्राकृतिक जिज्ञासा, सौंदर्य, सौंदर्य पर कथता की अनुभूति तथा विज्ञान की प्रौद्योगिकी में सृजनात्मकता का पोषण, ईमानदारी, सत्यनिष्ठा और सहयोग के मूल्यों को आत्मसात करना और उपरोक्त सभी। ठीक है, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं मित्रों तो यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन हमारे राइट है। ठीक है, दो ऑप्शन यानी कि मतलब बहुत ज़्यादा इफेक्टेड लग रहे हैं ये भी और ये भी। ठीक है, तो हम इसे उपरोक्त सभी यहाँ पर क्या लगा देंगे, टिक लगा देंगे, हमारा आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर 28 का ऑप्शन नंबर डी आंसर। बात करेंगे हम अगले प्रश्न की, तो ये दिया हुआ है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नाइन, ट्वेंटी नाइन। ईवीएस की पढ़ाई में मतलब इन्वायरमेंटल स्टडीज की पढ़ाई में, पर्यावरण की पढ़ाई में कक्षा में प्रश्नोत्तर तकनीक का सबसे अच्छा उपयोग किसके लिए किया जाता है? ठीक है, विद्यार्थियों का ध्यान आकर्षित करने के लिए, ऑप्शन नंबर बी शिक्षार्थियों में शिक्षा की जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए, प्रौद्योगिकी सॉरी प्रायोगिक कौशल को बढ़ावा देने के लिए, कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए। ठीक है मित्रों, तो यहाँ पर अगर हम प्रश्नोत्तर विधि का उपयोग कर रहे हैं तो हम इस उद्देश्य से करते हैं कि विद्यार्थियों की, शिक्षार्थियों में सीखने की जिज्ञासा उत्पन्न हो, इसलिए हम प्रश्नोत्तर विधि का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी। बात करेंगे सेशन के लास्ट क्वेश्चन की, तो ये दिया हुआ हमारा लास्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर तीस, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार पर्यावरण अध्ययन को किस प्रकार का समूह में स्थान दिया गया है? पहली से दूसरी कक्षा, तीसरी से पांचवी कक्षा, छठी से आठवीं कक्षा और नौवीं से दसवीं कक्षा। ठीक है, यानी कि एन सी एफ जीरो पाँच ने पर्यावरण अध्ययन को किस प्रकार के समूह में स्थान दिया गया है? तो मित्रों ये जो है ये है हमारा तीसरी से पांचवी कक्षा। ठीक है, अगर आप देखें, आप लोगों ने एन सी ई आर टी अगर पढ़ी होगी फर्स्ट टू फिफ्थ की, तो पहली और दूसरी में पर्यावरण अध्ययन के अलग से बुक नहीं है, पर्यावरण अध्ययन को गणित में, हिंदी में ही सम्मिलित करके दिया हुआ है, लेकिन तीसरी कक्षा से पर्यावरण की अलग एक सेपरेट बुक है और ये दिया हुआ है जो मतलब ये जो नियम दिया हुआ है, ये एन सी एफ जीरो पाँच नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 ने ये दिया हुआ है कि भाई आप कक्षा तीसरी से कक्षा पाँचवीं तक के पर्यावरण को अलग से पढ़ाया जाए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है मित्रों। तो ये था हमारा आज का सेशन, और आप बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए, क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा लगाइए, ठीक है। और इससे क्या होगा कि आप लोगों में क्वेश्चन को सॉल्व करने की हैबिट बनेगी, और जब आप जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे तो आप लोगों में एक झिझक नहीं रहेगी और एक डर नहीं रहेगा, ठीक है। ठीक है मित्रों, तो अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय Hind and thank you so much.